मोदी योगी की। क्या नाम है?
और जी
आरिफ। खुश हो सरकार से?
बड़े आज कहाँ खुश हो रहे हैं यार, नुकसान हो रहा काम क्या हो गया?
खुश हो? क्या हो गया? आओ इधर आओ, क्या डर क्यों रहे हो?
फायदा कहीं नहीं गोरा
अरे आरिफ भाई, योगी शासन में डर क्यों रहे हो यार? आओ तो इधर।
भाईजान, डरने की बात नहीं, मेरा टाइम बहुत है, मैं तो वैसे आया था।
अरे योगी सरकार, योगी जी के नाम पे डर गए क्या?
अरे नहीं।
नमस्कार दोस्तों, यूपी चुनाव आ रहा है और यूपी चुनाव में टमाटर प्याज क्या सरकार बदल देगी? ये जानते हैं सब्जी बेचने वाले से। क्या है सब्जी बेचने वाले की राय कि टमाटर हो रहा है 60 रुपए किलो। सीधे बात करते हैं बिना देर किए। शुभ नाम बताइए।
मेरा नाम संदीप कुमार है।
संदीप जी, क्या टमाटर प्याज सरकार बदल देगी क्या?
नहीं नहीं, सरकार की इसमें कोई भूमिका नहीं है।
हाँ, क्या दिक्कत है बताइए।
ये तो केवल एक कृषि पर आधारित सामान है।
हाँ,
सरकार इसमें क्या कर सकते हैं, कुछ भी नहीं।
तो आप कैमरे पे आप ये बताइए कि टमाटर क्या रुपए रेट है?
हम्म। टमाटर का भाव 60 रुपये किलो का।
60 रुपए। गोभी
गोभी 30।
और ये आलू,
आलू अब तो थोड़ा कम हो गया है, थोड़ा महंगा था।
गाजर।
गाजर 30 रुपये किलो।
तो चलिए ठीक है, तो महंगाई या सब्जी की बात हो गई। अब सरकार पे आते हैं। योगी सरकार काम सही कर रहे हैं नहीं कर रहे?
बहुत अच्छा काम कर रही है जी, सब सड़कें बिल्कुल सही बता रहे बिल्कुल।
सही बताइए। देखिए, ऐसा नहीं दुकान चलानी है रोड पे है।
नहीं नहीं नहीं, योगी सरकार अच्छा काम कर रही है, सड़कें वगैरह, एयरपोर्ट, बहुत विकास कराया है और सब चीज़ में अच्छा ही दिया है।
हाँ? क्या अच्छा ही बताइए एकदम। देखिए आराम से बोलिए। योगी सरकार ने विकास किया है तो विकास में क्या क्या कर दिया आपके लिए?
भाई सड़कों का चौड़ीकरण है, विकास है, रोड बनवाना और यही के अलमासपुर के
कहाँ के रहने वाले हैं आप? अच्छा, क्या डेवलपमेंट हुआ पिछले 5 साल में बताइए।
5 साल में काफ़ी विकास हुआ, हर जगह विकास हुआ, खासकर हाँ रोड अच्छी बन रही है,
रोडें बन रही हैं आपके आसपास, जिनके आवास नहीं थे मिल रहा है कि नहीं मिल रहा?
सबको आवास मिल रहा है।
हाँ, तो सब्जी वाला आप भूमिका निभा रहे हैं क्योंकि आप सब्जी वाली तरफ से बोल रहे हैं, तो सब्जी वाला किसे वोट दे रहा है इस बार?
सब्जी वाला तो जी अपना जी विकास कार्य अच्छा होगा तो अपना योगी को वोट देंगे जब।
योगी को वोट देंगे।
हाँ
बाकी और ये बताइए, किसान आंदोलन बहुत एक साल से चल रहा है। किसान आंदोलन का ये बताया गया कि सरकार बदल जाएगी, हम सरकार बदल देंगे, पश्चिमी यूपी में जो है हम उखाड़ के फेंकवा देंगे, बीजेपी यहाँ जीरो हो जाएगी। तो आपको क्या लगता है कि योगी जी का प्रभाव है, सुरक्षा मिल रही नहीं मिल रही?
नहीं, सुरक्षा सबको मिल रही है, महिलाएं हों या अपना बच्चे हों या बूढ़े वगैरह, सबको सुरक्षा प्रदान की गई है।
अच्छा, मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा, 2017 के पहले जब AKhilesh yadav जी मुख्यमंत्री थे तब का प्रशासन और आपके प्रशासन में अंतर दिख रहा है कि नहीं?
व्यवस्था तो ठीक है अपनी जगह, वैसे सुरक्षा अच्छी है, बहुत अच्छी सुरक्षा है।
अभी सुरक्षा अच्छी है कि नहीं? पहले Muzaffarnagar क्राइम कैपिटल बोलते थे, अभी कैसा है?
ठीक है अपनी जगह सब क्राइम।
आप बताइए भाई साहब, पहले सुरक्षा मानक था, गांव में चले जाते थे, या अब सही है?
अब तो बिल्कुल बढ़िया है, फर्स्ट क्लास।
बढ़िया है।
कैसे बेझिझक चले जाओ।
Yogi बाबा के शासन में काम हो रहा है या बस यही मार्केटिंग हो रही है?
बढ़िया काम हो रहा है, विकास हो रहा है देश का।
क्या क्या काम हो गया?
जैसे बिजली वगैरह भी सही है, रोडें भी फर्स्ट क्लास बनी है, वैकेंसी भी निकल रही है सब।
विकास। कोरोना भी आ गया फिर भी सरकार काम कर रही है।
फिर भी सरकार का बहुत बढ़िया काम है। अन्य कोरोना काल में बहुत मृत्यु होती है।
अच्छा, क्या रुझान लग रहा है, कौन सी सरकार आएगी पश्चिमी यूपी की बात करें तो?
वैसे तो योगी की आनी चाहिए, अच्छे काम आएगी।
आनी चाहिए या आएगी? आएगी बड़ा
हाँ, जिनके विचार बदले हुए हैं ना, उन्हें भी ठीक होना चाहिए ना कि भाई सरकार अच्छा काम कर रही है, वो तो सभी को पता है।
हाँ अच्छा। नहीं, अगर देखा जाए किसान आंदोलन के नाम पे बहुत भ्रांतियां फैलाई गई हैं कि किसानों के साथ अत्याचार हो रहा है, ये हो रहा है, बिल लाया गया। योगी सरकार से जनता नाराज है क्या?
काफ़ी नाराज हैं और कुछ खुश भी हैं, जिन्होंने जब अच्छे काम हो गए तो अच्छा ही काम चलेगा।
अच्छा, मतलब देखिए मोदी सरकार बिल लाई, लेकिन योगी से तो नाराज नहीं है जनता।
ना ना, योगी से क्या है नाराज होनी।
योगी काम कर रहे हैं कि नहीं?
बिल्कुल फर्स्ट क्लास।
बाबा के राज में सुरक्षा मिल रही है कि नहीं मिल रही?
पहले तो देखो सुरक्षा कुछ नहीं थी, जब इनकी सरकार थी राहुल गांधी की, तो कुछ भी सुरक्षा थी नहीं, खुलेआम जा नहीं सकते।
हाँ हाँ। अच्छा, 14 के पहले गए हैं जब प्रधानमंत्री मोदी नहीं आए थे।
हाँ
अब लग रहा है कोई प्रधानमंत्री है।
बिल्कुल, गुंडागर्दी खत्म हो गई है।
अच्छा ये बताइए, पुलिस वाले पैसे नहीं लेते आपसे?
नहीं कोई नहीं, नहीं पहले भी नहीं।
पहले लेते थे? पहले भी नहीं लेते, लेकिन रेडी पटरी वाले तो बहुत पैसे लिए जाते थे।
नहीं नहीं।
लेते थे भैया, लेते थे, लेते हैं, अब नहीं लेते।
लेते थे? ये बता नहीं डर के मारे लेते थे। अब नहीं लेते, अब पारदर्शिता है।
पहले तो हाँ
पहले तो रोज शाम को आ जाते होंगे लाइए।
हाँ लाइए, पहले सीधे कहते थे कि हाँ भाई टमाटर कितने रुपए किलो है, 60 रुपए किलो है, मेल दो। जब मेल दिया तो उन्होंने कहा आज तक पैसे दिए? उन्होंने कहा नहीं।
तो ठेले वाला, रेडी वाला, पटरी वाला खुश है कि नहीं खुश है?
हाँ खुश है जी।
आप तो बिल्कुल खुश हैं, बिल्कुल खुश है जी हम तो योगी से।
है, सुरक्षा है। तो कितनी सीट दे रहे हैं योगी सरकार को? अगर मैं बात करूं कितनी सीट, 403 में कितनी सीटें आ जाएंगी?
हम तो सोच रहे 400 ही मिल जाए बेचारे को।
400 मिल जाएगी।
हाँ,
तो कुछ ऐसा लग रहा है कि कुछ बदलाव आएगा या अखिलेश का भी बोलबाला कुछ लग रहा है क्या?
इनका अब होने का जब 70 साल से कुछ ही नहीं करा उन्होंने, ये तो आपको ही पता है, पूरी जनता को ही पता है इसके बारे में।
अच्छा, तो सब्जी वाले, रेडी पटरी वालों की तरफ से अगर देखा जाए तो योगी सरकार आ रही है, आ रही है।
आज अच्छी सरकार है।
अच्छी सरकार है योगी।
आप भी कुछ कहेंगे?
योगी सरकार अच्छी है, तो योगी सरकार का अच्छी बता अच्छी है, पहले के हिसाब से अच्छा हिसाब है योगी सरकार का।
हैं? अरे टमाटर पहले के साथ टमाटर तो 60 रुपये पाव किलो है, क्या हुआ?
तो क्या हुआ, ये तो भाई महंगाई तो होनी है, जैसे चल रही, काम अच्छे से करे, काम अच्छे कर रहे हैं सरकार, होने भी चाहिए अंदर।
अच्छा, बाकी काम कर रहे हैं योगी जी, सही काम कर रहे हैं। कुछ आवास वावास मिल रहा है, नहीं मिल रहा?
हाँ चल रहा है, काम भी चल रहा है मोदी सरकार का, सब कुछ है, राशन वगैरह सब मिल रहा है।
आवास वावास मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है जिनके पास नहीं है? राशन वगैरह मिल रहा है? अब तो राशन फ्री कर दिया मार्च तक।
हाँ फिर तो मार्च तक कर दिया, ठीक है, फिर तो बढ़िया है, हम तो खुश, अच्छा लग रहा है।
हाँ सही है, खुश है, अच्छा लग रहा है। तो सरकार किसकी ला रहे हैं आप?
आनी चाहिए मोदी की सरकार।
मोदी योगी की। क्या नाम है?
सतीश कुमार।
और जी
आरिफ। खुश हो सरकार से?
बड़े आज कहाँ खुश हो रहे हैं यार, नुकसान हो रहा काम क्या हो गया?
खुश हो? क्या हो गया? आओ इधर आओ, डर क्यों रहे हो?
देखिए फायदा कहीं नहीं गोरा
अरे आरिफ भाई, योगी शासन में डर क्यों रहे हो यार? आओ तो इधर।
भाईजान, डरने की बात नहीं बेटा, बहुत हमें तो वैसे आते।
अरे योगी सरकार, योगी जी के नाम पे डर गए क्या?
अरे नहीं हाँ डर रहे हम तो।
हाँ, क्या क्या लग रहा है आपका रुझान, क्या लग रहा है? सही लग रहा है?
भाई जो
कुछ अंदर की बात, मतलब ऐसा नहीं कि बाजी पलट जाएगा, योगी ही आएंगे।
हाँ योगी आए भाई, ये जो है ये तो भाई इन्होंने किसान वालों ने भड़का रखा है लोगों को, बस कुछ ऐसा हिसाब है।
तो जनता में मैं जहाँ भी जा रहा हूँ। अच्छा आइए आइए, क्या नाम है?
जी गुलशन पासवान।
गुलशन पासवान जी, क्या माहौल है यूपी का?
बहुत बढ़िया, फर्स्ट क्लास जी, बिल्कुल फर्स्ट क्लास
अच्छा है? मंत्री है आपका, खुश हैं?
जी, बिल्कुल एकदम फर्स्ट क्लास।
क्या क्या किया उन्होंने?
उन्होंने बहुत काम किया, रोडें बनवाई, दंगे फसाद जितने हो रहे थे
अच्छा, यहाँ पहले बहुत दंगे होते थे क्या?
पहले बहुत दंगे फसाद हो रहे थे यहाँ से, ये सब हटवाए गए यहाँ।
हाँ, सुरक्षा अच्छी नहीं थी, डर लगता था।
बिल्कुल नहीं जी,
अच्छा, लोग कहते थे गांव में जाने में लोग दिन में नहीं जाते थे,
दिन में नहीं जाते थे, अब जो खुलेआम एकदम चले जाओ।
अभी लग रहा है प्रशासन मजबूत है।
प्रशासन बिल्कुल मजबूत है जी,
अच्छा, आप तो जमीन पे रह रहे हैं, तो लग रहा है कि सरकार काम कर रही है?
बिल्कुल कर रही है सरकार काम जी।
कुछ मुद्दा है आपके लिए? कोई मुद्दा है?
जी मुद्दा है जी।
कुछ मुद्दा मतलब कोई कुछ चीज मांग है कि जो चाहते हैं और अच्छा हो?
अब तो क्या जी योगी सरकार आनी चाहिए जी, बिल्कुल जी।
अच्छा, जनता में क्या माहौल चल रहा है वैसे पश्चिमी यूपी का पूछें तो?
उधर का तो एकदम बढ़िया चल रहा है जी उधर, हाँ बिल्कुल एकदम अच्छा चल रहा है ना, बहुत बढ़िया एकदम मिल रही है जी।
इधर का पूरा अच्छा चला, रोडें, सड़कें, पानी, बिजली, सुरक्षा सब मिल रही है, मतलब जो काम करना चाहिए एक सरकार को काम हो रहा है। आप आइए आइए आइए, क्या नाम है?
बॉबी सैनी। बॉबी सैनी जी।
बॉबी सैनी जी, क्या लग रहा है टमाटर तो महंगे हुए, लेकिन सरकार किसकी ला रहे हैं?
सरकार मोदी की आएगी।
मोदी की आएगी? मैं नहीं बुलवा रहा हूँ, आप दिल से बोलिए, क्यों आएगी बताइए आप,
हाँ दिल से ही बता रहा हूँ, मोदी की, क्योंकि काम ऐसे कर रखी है मोदी
क्या क्या किया आपके लिए?
हमारे लिए क्या है, सभी के लिए कर रहा हो तो ये नहीं मानोगे।
अच्छा, Yogi बाबा से खुश हैं कि नहीं खुश हैं?
हाँ बिल्कुल खुश है सब चीज़ की।
बाबा के राज में सुरक्षा मिल रही है, अच्छा लग रहा है? घर वगैरह राशन तो बढ़ा दिया, आप कह रहे हैं अप्रैल तक फ्री, आप तो कह रहे हैं अप्रैल तक फ्री देंगे।
अच्छा बिल्कुल। राशन तो फ्री मिल रहा। हाँ तो वो तो मिल ही रहा है देखो।
भाई महामारी भी आ गई थी, सरकार आपके लिए कर रही है कि नहीं?
हाँ जी, फिर भी सरकार मोदी की यानी
हाँ, और ये बताओ, योगी बाबा का शासन है, पहले सुरक्षा अच्छी थी या अब अच्छी है?
अब अच्छी है, अब कोई मार काट नहीं है, कुछ नहीं है, सब चीज़ मिल रही।
अब अच्छी है। पानी बिजली मिल रहा है, मतलब
भाई महंगाई तो देखा है, महंगाई तो ये तो चलती रहेगी, ये नहीं मानोगे।
चलती रहेगी। कोरोना भी आ गया था, लेकिन आप दिल की बात बताइए, जमीन पे क्या है, जमीन का जो वोटर है उसके मन में क्या चल रहा है?
हाँ
मतलब लग रहा है योगी जी ही आएंगे या बदल देंगे?
योगी जी आएंगे
योगी जी आएंगे पक्का?
पक्का।
हाँ भाई, आप आइए आइए आइए, आप आइए, अरे अपना व्यू रखिए, क्या बात हो गई, आइए। कह रहे हैं देखिए, हम आपकी आवाज़ उठा रहे हैं,
जो मन की बात है वो कहो।
हम किसी के उसमें थोड़ा ही है।
अभी जो सरकार काम कर रही है उससे खुश हैं?
हाँ खुश है जी, बिल्कुल खुश है,
आवास, राशन, पानी, बिजली मिल रहा है?
सब कुछ अच्छा है।
सभी से पूछ रहा हूँ, ग्राउंड पे बात कर रहा हूँ। देखिए, ज़मीनी हकीकत जो है वो जानना बहुत ज़रूरी है। हम खोखलेबाजी जो पड़ताल है वो नहीं करते हैं, हम जनता से सीधे पूछते हैं कि क्या दिक्कत चल रही है, कुछ अच्छा है तो साफ साफ इनके मन में जो है वो बोल रहे हैं।
तो ये टीवी पे भी आएगा नहीं आएगा?
बिल्कुल बिल्कुल टीवी पे आएगा।
अच्छी बात, अच्छी बात,
आप ये बताइए, राशन, बिजली, पानी, घर सब मिल रहा है, रोडें भी बन रही, खुश हैं?
सब कुछ सब कुछ हो रहा है, लेकिन थोड़े से ये सब्जी पे महंगाई हो रही है, सब्जी पे महंगाई हो रही है।
सब्जी सब
मजदूरी पे पैसे बढ़वाओ।
मजदूरी पे,
सब्जी वाले कह रहे हैं।
एक मजदूर आदमी जो रहे उनके पैसे बढ़वाओ।
मजदूरी के लिए पैसे बढ़वाओ।
अच्छा, बाकी ठीक है, ठीक है, बाकी खुश हैं, दूसरी पटरी वाले खुश हैं।
हाँ जी हाँ।
सब कुछ है सर।
अच्छा, तो मोटा मोटा ये हिसाब मैं कह दूं अपने दर्शकों को कि माहौल जो है योगी के पक्ष में है, मतलब ऐसा नहीं सरकार बदल जाएगी, है ना?
हाँ, योगी के पक्ष। नहीं नहीं, सरकार नहीं बदलेगा, सरकार बदलेगा फिर वही अच्छा माहौल है,
अच्छा माहौल है, बदलेगी वही गुंडागर्दी आ जाएगी क्या?
हाँ फिर गुंडा, हाँ हाँ वही
गुंडागर्दी स्टार्ट हो जाएगी सर।
वही माहौल हो जाएगा।
हाँ जी सर,
वही माहौल हो
तो सरकार इसलिए नहीं बदलेंगे, सुरक्षा पहले मुद्दा है, बाकी महंगाई वहंगाई तो चलती रहेगी, है ना?
मुद्दा है ये तो चलती रहते, ऊपर तले तो चलता ही रहता है महंगाई के।
सुरक्षा अच्छी है।
अच्छा, तो दोस्तों हम यहाँ पे ग्राउंड की बात कर रहे हैं, ज़मीनी बात कर रहे हैं, क्योंकि ज़मीन पे जाना और ज़मीन पे सच लाना ये बहुत ज़रूरी है। और JT news only truth यही कर रहा है, क्योंकि हम ऊपरी चीज़ें नहीं दिखाएंगे जो कि खोखली चीज़ें हों। हम ज़मीन पे जा रहे हैं, पड़ताल कर रहे हैं, लोगों से पूछ रहे हैं, सब्जी वाले से पूछ रहे हैं, कल ठेले फल वाले से पूछेंगे, आगे सभी से पूछेंगे क्या कहती है जनता यूपी पश्चिमी की। लगातार हमारे साथ बने रहिए। बहुत आभार।